नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं five ways to earn extra money. आप कैसे extra money, extra income generate कर सकते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग ज़्यादातर सुबह दस बजे से लेकर शाम को छः बजे तक अपने प्रोफाइल में होते हैं, चाहे आप जॉब पर हों या आप बिजनेस करते हों। और जनरली एक या दो दिन हमारे पास छुट्टी का समय होता है। कई ऑफिसेज में मंडे ऑफ होता है, कहीं संडे ऑफ होता है, कहीं सैटरडे संडे ऑफ होता है। तो आपके पास बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम होता है। केवल आपके पास विल होनी चाहिए नई चीज़ों को सीखने की, स्किल होनी चाहिए उसको डेवलप करने की, और स्ट्रेटेजी होनी चाहिए उससे पैसा कमाने की। तो आज हम बात करेंगे पांच ऐसे तरीके जिसमें आप extra income अर्न कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो तरीका है वो है earn from digital marketing. Digital marketing के ज़रिए आप आसानी से बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और मैंने आपको कहा था कि आपको निरंतर अपनी स्किल्स को डेवलप करना है, और वो स्किल्स कुछ भी हो सकती हैं। अभी डिजिटल मार्केटिंग में पैसा कैसे कमा सकते हैं, जैसे मेक यूट्यूब वीडियोज़। आप यूट्यूब चैनल पर वीडियोज़ अपलोड करके भी extra income जनरेट कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि आप एक मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में या बिजनेस कोच के रूप में बिजनेस वीडियोज़ अपलोड करेंगे। आपके मन में जो भी पैशन है, आपका जो भी प्रोफेशन है, आपकी जो भी हॉबी है, या जिस भी विषय पर आपको बात करना अच्छा लगता है, उससे संबंधित वीडियोस जब आप YouTube पर अपलोड करेंगे तो धीरे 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 ये बट बट वृक्ष की तरह बन जाएगा, जहां से आपको बहुत अच्छा रेवेन्यू हर महीने सोते सोते भी आपके अकाउंट में आता रहेगा। हमारे पास हर महीने इक्कीस तारीख को रात को बारह बजे एक मैसेज आता है और बड़ी खुशी होती है उस दिन, क्योंकि उस दिन फंड ट्रांसफ़र यूट्यूब की तरफ से डॉलर्स करेंसी कन्वर्ट होकर हमारे अकाउंट में आती है। तो आप यूट्यूब वीडियोस बना सकते हैं। अगर आपके पास खुद का कंटेंट नहीं है ना, तो आप दूसरे लोगों के कंटेंट को रिकॉर्ड करके भी बना सकते हैं। जैसे बहुत सारे हास्य कवि हैं जो अच्छी अच्छी कविताएं बोलते हैं, मंच पर प्रोग्राम करते हैं, तो दूसरे लोग उनकी वीडियोस को रिकॉर्ड करते हैं और अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते हैं। यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल ये है कि फर्स्ट टाइम जो कंटेंट अपलोड करता है ना, वो कंटेंट का ऑनर होता है। इसीलिए आप यूट्यूब वीडियोस बनाएं, वो किसी भी विषय पर हो सकती हैं, एजुकेशन पर हो सकती हैं, कॉमेडी पर हो सकती हैं, इसके अलावा जो भी विषय आपको पसंद है ना, हर उस विषय पर वीडियोस बनाई जा सकती हैं। इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हो सकती हैं कि आप प्रोडक्ट रिव्यू करते हैं, आप Electronics के बारे में बताते हैं, आप डेस्टिनेशंस के बारे में बताते हैं, आप ड्रेसिंग सेंस के बारे में बताते हैं, जो भी आपकी हॉबी है, हर तरह की वीडियोस से आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। दूसरा, स्टार्ट ब्लॉग और कंटेंट राइटिंग। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ना अलग अलग चीज़ों पर ब्लॉग लिखते हैं, उन ब्लॉग से लोग इन्फॉर्मेशन को ग्रैब करते हैं। तो ब्लॉग राइटिंग अगर आप करते हैं तो बहुत सारे लोग आपसे कंटेंट राइटिंग भी कराते हैं। जैसे पॉलिटिशियंस हैं, इंस्टीट्यूशनल्स के ऑनर हैं, डायरेक्टर्स हैं, बहुत सारे वो लोग जिनको मंच पर बोलना नहीं आता लेकिन उनको एक बेहतरीन कंटेंट चाहिए होता है, तो लोग आपसे कंटेंट राइटिंग भी करा सकते हैं। कंपनीज अपनी वेबसाइट के लिए, अपने ब्रांड प्रमोशन के लिए, अपने प्रोडक्ट एक्सपोजर के लिए कंटेंट राइटर को हायर करती हैं, तो आप कंटेंट राइटिंग करके भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसके अलावा एफिलिएट मार्केटिंग, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम तो जॉब में हैं, हमारे पास कोई अच्छा बिजनेस नहीं है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपका खुद का बिजनेस है या नहीं, आप किसी भी कंपनी के एफिलिएट पार्टनर बन सकते हैं, जैसे अमेजोन। आप अपनी हॉबी के अकॉर्डिंग देखिए कि किस तरह के प्रोडक्ट्स में आपको काम करने में मज़ा आने वाला है। जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक गुड्स में जाना चाहते हैं, आप कंज्यूमर गुड्स में जाना चाहते हैं, आप एफएमसीजी में जाना चाहते हैं, आप लग्जरी गुड्स में जाना चाहते हैं, या आप किसी तरह की सर्विसेज उपलब्ध कराना चाहते हैं। अमेजोन जैसी कंपनी आपको free of cost affiliate partner बनाती है और एफिलिएट पार्टनर बनाने के बाद आप उस प्रोडक्ट को सेल करने में जब अमेजोन की हेल्प करते हैं, चाहे सोशल मीडिया के थ्रू, चाहे सेल्फ प्रमोशन के थ्रू, चाहे लिंक एंड रेफरेंस के थ्रू, तो आपको बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट होता है। जनरली पाँच परसेंट से लेके बीस परसेंट तक का इंसेंटिव अमेजोन अलग अलग प्रोडक्ट पर देता है। और इतना तो आप बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करके भी करते ना तो भी शायद नहीं कमा पाते जितना आप एफिलिएट मार्केटिंग से कमा सकते हैं। स्टार्ट ऑनलाइन स्टोर। फ्रेंड्स, मैंने कहा था ना कि ऐसा काम करो कि रात को सोते आप, आप सोते हो लेकिन फिर भी आपके अकाउंट में पैसा आता हो। जो ऑनलाइन स्टोर है ना वो 24 आवर वर्किंग स्टोर होता है, मतलब कोई भी व्यक्ति पूरे विश्व में कहीं भी बैठकर कहीं से प्रोडक्ट खरीद सकता है। और ज़रूरी नहीं कि आप अपने प्रोडक्ट डेवलप करें या आप अपने प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करें। आप ऑलरेडी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिनसे टाई अप करके अपने ऑनलाइन स्टोर पर उनके प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं, या अमेजोन जैसी कंपनी से प्रोडक्ट के लिंक लेकर, इमेजेस लेकर आप अपने ऑनलाइन स्टोर पर डालें और कोई वहाँ से बाय करेगा तो उसको सप्लाई करने का काम, उसका पेमेंट शेड्यूल जो होगा वो अमेजोन का होगा। इसका मतलब ना तो आपको पेमेंट की टेंशन है, ना आपको डिलीवरी की टेंशन है, ना प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग की टेंशन है। आपको तो केवल अपना ऑनलाइन स्टोर बनाना है और आप आसानी से अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। आज Digital Marketing के हमारे बैच में से ना बहुत सारे स्टूडेंट्स एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं, ऑनलाइन स्टोर चलाते हैं। इसके अलावा फ्रीलांसर के रूप में भी कंपनीज एंड कॉर्पोरेट्स के साथ काम कर सकते हैं। तो ये एक तरीका है कि आप Digital Marketing के ज़रिए बहुत आसानी से अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और आज बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस Digital Marketing पर कोर्स कराती हैं। छोटा सा कोर्स होता है, दो महीने तीन महीने का कोर्स होता है। उसको करने के बाद आप अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और यदि आप Digital Marketing के बारे में जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Digital Marketing का एक फ्री वेबिनार है, उस पर जरूर क्लिक करें और देखें कि किस तरह से Digital Marketing से आप काम कर सकते हैं। नेक्स्ट जो अपॉर्चुनिटी है वो है Start Trading बिजनेस। फ्रेंड्स, एक बात समझ लीजिएगा, दुनिया में हर एक व्यक्ति ना किसी भी प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग नहीं करता है। बहुत सारे लोग तो केवल Trading करते हैं। मैन्युफैक्चरर का काम होता है फैक्ट्री में प्रोडक्ट बनाना और ट्रेडर तक अपना मटेरियल पहुंचाना, और ट्रेडर का काम है उसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क क्रिएट करना, या उसका बी टू बी करना, या उसका होलसेल करना, या उसका रिटेल करना। तो आप Trading बिजनेस में भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और Trading के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाएंगे तभी बिजनेस कर सकते हैं। तो Trading में क्या होता है, आपने मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट्स की डिटेलिंग ली, प्रोडक्ट्स के फोटोग्राफ्स लिए या सैंपल लिए, और उसके बाद में आप Trading करने के लिए बहुत सारे मार्केट में गए, बहुत सारे एरियाज़ में गए, बहुत सारी स्टेट्स में गए, अलग-अलग या अलग-अलग कंट्रीज़ में गए, वहाँ पर आप Trading कर सकते हैं।
एक प्राइस जो आपका बाइंग है उसको नोट करते हैं और एक प्राइस जो सेलिंग है उसको नोट करते हैं, और दोनों का जो डिफरेंस होता है वो आपका प्रॉफिट मार्जिन होता है। और ट्रेडिंग आप किस किस इंडस्ट्री में कर सकते हैं? किसी भी तरह की इंडस्ट्री जो आपको पसंद है, जैसे FMCG, fast moving consumer goods, ये इंडस्ट्री में आ जाते हैं सारे, जैसे ईटेबल आइटम्स हैं, जैसे सोप, और जैसे आप एफएमसीजी देखते हैं, पतंजलि के जितने प्रोडक्ट्स हैं वो सब एफएमसीजी में आते हैं, है ना। इसके अलावा आप, अगर आपको Electronics का शौक है, इलेक्ट्रॉनिक Gadgets का शौक है, तो आप इलेक्ट्रॉनिक Gadgets की भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे जो होलसेलर हैं या डिस्ट्रीब्यूटर हैं, उनसे आप प्रोडक्ट के कैटलॉग ले सकते हैं, प्रोडक्ट की इमेजेस ले सकते हैं, और आप लोगों को या कंपनीज़ को या बायर्स को वो चीज़ें दिखाकर एक अपना प्राइस, अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके उनको ऑफर कर सकते हैं। आपको कोई भी ऑर्डर बुक होता है तो आप पहले एडवांस पेमेंट लेते हैं और वही एडवांस पेमेंट उठाकर आप उस ट्रेडर को या उस मैन्युफैक्चरर को या उस होलसेलर को या डिस्ट्रीब्यूटर को आप पे करते हैं, और आप जो प्रॉफिट मार्जिन है वो आसानी से कमा सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक गुड्स में आ गए जैसे TV, fridge, washing machine, microwave oven और जितने भी इलेक्ट्रॉनिक Gadgets हैं सारे इसके अंदर आते हैं। दूसरा रेडीमेड गारमेंट। अगर आप यूथ से रिलेटेड या किसी भी एक कम्युनिटी से रिलेटेड रेडीमेड गारमेंट का बिजनेस करते हैं ना, तो भी आप ट्रेड कर सकते हैं। जैसे जीन्स मैन्युफैक्चरिंग, आज बहुत सारे मैन्युफैक्चरर हैं जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके की जीन्स बनाते हैं, शर्ट्स बनाते हैं, ट्राउजर्स बनाते हैं, टी शर्ट्स बनाते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पर आप उन मैन्युफैक्चरर से बात कर सकते हैं। बात करने के बाद उनसे कंप्लीट प्राइस लिस्ट या सैंपल्स ले सकते हैं और आप इसकी ट्रेडिंग कर सकते हैं। जैसे दिल्ली की अगर मैं बात करूं तो गांधीनगर में बहुत सारे मैन्युफैक्चरर हैं जीन्स के, तो वहां जाकर आप विजिट करके उनसे रेट लिस्ट ले सकते हैं, सैंपल ले सकते हैं। और उसके बाद में अलग अलग स्टेट, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, बिहार, वेस्ट बंगाल, कहीं भी जहाँ भी आप चाहें या जहाँ भी आप जाना चाहते हैं, जहाँ भी आप घूमना चाहते हैं, तो वहाँ पर आप जाएँ और वहाँ पर लोगों को सैंपल दिखाएं, एक प्राइस पर उनका ऑर्डर बुक करें और आसानी से आप ट्रेड कर सकते हैं। दूसरा होम डेकोर। फ्रेंड्स, कुछ प्रोडक्ट्स ना लग्जरी से रिलेटेड होते हैं, कुछ नेसेसिटी से रिलेटेड होते हैं और कुछ जनरल रिक्वायरमेंट से रिलेटेड होते हैं। तो आपको ये देखना है कि अगर आप लाइफस्टाइल बिजनेस में आना चाहते हैं तो होम डेकोर, जैसे ओपन गार्डनिंग से रिलेटेड बिजनेस कर सकते हैं। आजकल टेरेस गार्डन का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, टेरेस टेरेस गार्डन में लोग बहुत सारा अच्छा इंटीरियर एक्सटीरियर करवाते हैं, उससे रिलेटेड बिजनेस कर सकते हैं। इंटीरियर में आ, बहुत सारी चीज़ें जैसे वुडन फ्लोरिंग है, वॉलपेपर है, विट्रीफाइड टाइलिंग्स हैं, सैनिटरी बेस्ड हैं, होम डेकोर से रिलेटेड गिफ्ट आइटम्स हैं, आपके फैंसी पॉट्स हैं, बहुत सारी चीज़ जिससे जो होम डेकोर में यूज़ होती हैं उस तरह के आइटम्स में आप डील कर सकते हैं। मैन्युफैक्चरर से रेट लेकर आप सीधा एंड यूज़र को या होलसेल रिटेल पर आप फोकस कर सकते हैं। या आप, मैंने आपको बताया था ना, आप ऑनलाइन स्टोर बना सकते हैं, तो ये सारे काम आप अपने ऑनलाइन स्टोर पर भी ले जा सकते हैं। FMCG product, electronic product, readymade garment, home decor या स्पोर्ट्स एंड लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स।
दोस्तों, लोग ना आज फिटनेस के प्रति बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते जा रहे हैं। फिटनेस के प्रति उनकी जो एंथुजियास्टिक है ना लोग, वो बहुत ज़्यादा चीज़ें खरीदते हैं। जैसे जिम से संबंधित बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं, होम बेस्ड वर्कआउट से रिलेटेड बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं, जिम की मशीनरीज हैं, जिम की एक्सेसरीज हैं, जिम के स्पोर्ट्स वियर हैं। ये सारी चीज़ें भी आप स्पोर्ट्स वियर या लाइफस्टाइल प्रोडक्ट से रिलेटेड जो भी लोगों के, जैसे बहुत सारे यूथ हैं तो वो Gadgets लेते हैं बहुत सारे अच्छे अच्छे, जैसे वॉचेज़ हो गए, कैप्स हो गई, टी शर्ट्स हो गई, ब्रेसलेट्स हो गए, शूज़, बेल्ट, लेदर वॉलेट, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें आप Trading कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरर से कांटेक्ट करके सीधा एंड यूज़र तक पहुंचा सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट मार्जिन कमा सकते हैं। नेक्स्ट जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी है वो है Share Market. आप Share Market में इन्वेस्ट करके भी बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर इनिशियल लेवल पर आपको Share Market की बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है ना, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। आज बहुत सारे फ्री कोर्सेज यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर Share Market से संबंधित बहुत सारे Videos दिए हुए हैं कि कैसे डीमैट अकाउंट खोलना है, शेयर में कैसे ट्रेड करना है, एसआईपी क्या होता है, म्यूचुअल फंड्स क्या होता है, या इसके अलावा निफ्टी, सेंसेक्स, बीएसई, एनएससी और चार्ट कैसे पढ़ते हैं, कैसे देखते हैं कि ग्रोथ हो रही है, कैसे देखते हैं कि कम हो रहा है, है ना, वो सारी चीज़ें आप Share Market की चीज़ सीख सकते हैं, समझ सकते हैं और आप Share Market में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन्वेस्टिंग ना एक ऐसा मेथड है जो आपको पैसिव इनकम के रूप में मिलता है, मतलब let my money works for me, आओ मेरे पैसे को मेरे लिए काम करने दो। जैसे आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और कहते हैं ना, mutual funds are subject to the market risk, please read documents carefully while investing in mutual funds. ये कहते हैं ना कि रिस्क है, वो आपने एक डायलॉग भी सुना होगा, रिस्क है तो इश्क है। तो यहाँ पर अगर रिस्क है तो रेशियो ऑफ मार्जिन भी ज़्यादा है। इसके अलावा regular SIP, SIP stands for systematic investment plan. आप जब एसआईपी करते हैं तो रेगुलर अपनी अर्निंग का एक छोटा सा पार्ट, मान लीजिए आपकी आपकी इनकम है बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार, तो आप ten percent of your earning आप एसआईपी में निवेश करें। उसके लिए ज़रूरत है आपको एक डीमैट अकाउंट खोलने की। आप, मैं किसी को यहाँ पर रेफर करने वाला नहीं हूँ, आप किसी भी बैंक के साथ डीमैट अकाउंट कर सकते हैं। आपका आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट है वहीं डीमैट कर लीजिए, एचडीएफसी में है वहीं डीमैट कर लीजिए, या किसी भी ऐप के थ्रू भी आप ये सारा काम कर सकते हैं। पर मैं ऐसा मानता हूँ कि जिस बैंक में आपका अकाउंट है उसी की तरह अगर आप डीमैट करते हैं तो ज़्यादा सही रहता है आपके लिए भी। बाय शेयर्स, कई बार क्या होता है कि बहुत सारे शेयर्स में इन्वेस्ट करने की अच्छी अपॉर्चुनिटी आती है और जो लोग Share Market में धीरे धीरे छोटा छोटा अमाउंट इन्वेस्ट करते जाते हैं ना, तो वहाँ पर रिस्क फैक्टर भी कम होता है। वो कहते हैं ना कि अगर आपकी सौ रुपये की इनकम है और आप केवल दस परसेंट इन्वेस्ट करते हैं तो ये कोई बड़ा रिस्क नहीं है, लेकिन जब आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं तो हमेशा चीज़ें बढ़ने वाली है। कहते हैं ना कि इकोनॉमी की एक ग्रोथ होती है, इकोनॉमी में एक मूल्य वृद्धि दर होती है जिसकी वजह से वो इकोनॉमी हमेशा आगे बढ़ती है, है ना। तो लॉन्ग टर्म में अगर आप देखेंगे तो इकोनॉमी हमेशा आगे बढ़ने ही वाली है। आज शॉर्ट टर्म में देखें तो प्राइस बढ़ गए या घट गए, लेकिन जब लंबे समय के आधार पर देखेंगे तो इकोनॉमी भविष्य में आगे केवल बढ़ने ही वाली है। इसीलिए जब आप शेयर बाय करते हैं या एसआईपी करते हैं, म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं, तो आप आसानी से लंबे समय में अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। फाइन। इसके अलावा Earn from dividend. Shares में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत सारे शेयर्स ऐसे होते हैं जो रेगुलर डिविडेंड अपने शेयर होल्डर को देते हैं, तो आप ऐसे शेयर्स का सिलेक्शन भी कर सकते हैं जहां पर आपको अच्छा डिविडेंड मिल सकता है। ये डिविडेंड पाँच परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट कितना भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि किस कंपनी का आप शेयर खरीद रहे हैं। मैं यहाँ पर किसी भी शेयर या किसी भी कंपनी या किसी भी ऐप को प्रमोट करने के लिए नहीं हूँ, मैं तो आपको बता रहा हूँ ये वो तरीके हैं जिससे आप अपने पैसे से पैसा कमा सकते हैं। और यदि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा भी नहीं है तो भी आप एक रेगुलर सिस्टमेटिक डिसिप्लिन मेंटेन करके थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करके बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं। कहते हैं ना पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट क्या है, उससे संबंधित मेरा वीडियो एक यूट्यूब चैनल पर दिया हुआ है मेरे, वहाँ पर आप उस वीडियो को ज़रूर देखें तो आपको समझ में आएगा इन्वेस्टिंग भी आपको रिच बना सकती है, आपके लिए extra income का काम कर सकती है। नेक्स्ट जो अपॉर्चुनिटी है जो मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, ये तो सबको पता है Rent out your property, अपनी प्रॉपर्टी को रेंट पर उठाएं, लेकिन आपके पास ज़्यादा प्रॉपर्टी है ही नहीं तो आप रेंट पर क्या उठाएंगे। आज हम बात करते हैं rent out your gadgets and assets. आपके पास बहुत सारे ऐसे Gadgets हैं जिसको आप रेंट आउट कर सकते हैं। जैसे जैसे मान लीजिए आपके पास एक डीएसएलआर कैमरा है, है ना, और आप जब कभी कहीं घूमने जाते हैं तभी उस कैमरे का इस्तेमाल करते हैं, कहीं पिकनिक पर, कहीं ट्रिप पर, कहीं डेस्टिनेशन पर, किसी मैरिज फंक्शन पर या बर्थडे पार्टी पर, तभी आप कैमरे का इस्तेमाल करते हैं। रोज़ तो फोटोज़ खींचते नहीं हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आपके कैमरा को लेट आउट कर सकते हैं, किराए पर दे सकते हैं। आज बहुत सारे लोग जो रेगुलर वीडियोस बना रहे हैं उनको कैमरेज की रिक्वायरमेंट है, तो वो लोग कैमरा आपसे किराए पर ले लेते हैं। या जो लोग आ, आ, किसी भी तरह की प्रोफेशनल फोटोग्राफी कर रहे हैं उनको रेगुलर कैमरे की ज़रूरत है, तो आप कैमरा अपना उनको किराए पर दे सकते हैं। जनरली पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार दो हज़ार रुपये तक पर डे के हिसाब से कैमरा रेंट पर जाता है। यही बात लैपटॉप पर लागू होती है। आप कहते हैं कि भाई लैपटॉप मैं पूरे रोज़ यूज़ नहीं कर पाता, हफ्ते में एक दिन छुट्टी होती है, उसी दिन मैं लैपटॉप पर काम करता हूँ या एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करता हूँ, तो बाकी छः दिन आप अपने लैपटॉप को लेट आउट कर सकते हैं। आज बहुत सारे स्टार्टअप्स को Gadgets की ज़रूरत है, उनके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं, चीज़ों को किराए पर ले लेते हैं। साउंड सिस्टम, बहुत सारे लोगों के पास अच्छा साउंड सिस्टम होता है, या कई बार आपने देखा है कि पार्टी बेस्ड साउंड सिस्टम हमारे घर में होता है, बूफर प्लस एम्पलीफायर, मिक्सर, उसमें बाइक वाइक सब कुछ होता है, तो वो आप लेट आउट कर सकते हैं। कैसे, बर्थडे पार्टीज़, किटी पार्टीज़, बहुत सारे लोगों को उसको किराए पर भी दे सकते हैं। मतलब अगर आपके पास प्रोजेक्टर भी है, लाइक प्रोजेक्टर, बहुत सारे लोग घर में मूवी देखने के लिए प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करते हैं, या कॉन्फ्रेंसेज के लिए, मीटिंग्स के लिए प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करते हैं, तो आप इनको भी अपने Electronics Gadgets को भी लेट आउट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है, आप उसको रेगुलर यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उसको भी लेट आउट कर सकते हैं। आप देखिए जितने भी हिल स्टेशंस बने हुए हैं वहाँ पर बहुत सारे लोगों का सोर्स ऑफ अर्निंग ही यही है क्या कि आ, सैलानी वहाँ पर आते हैं, विजिटर्स वहाँ पर आते हैं और उनकी स्कूटी किराए पर ले जाते हैं या बाइक किराए पर ले जाते हैं। जिसे लेह लद्दाख में आप देखेंगे बहुत सारे लोग रॉयल एनफील्ड खरीद कर रखते हैं और लोगों को किराए पर देते हैं। और इंडिया में भी बहुत सारे लोग हैं, सॉरी दिल्ली एनसीआर क्या आपके आसपास के एरिया में भी बहुत सारे लोग आपसे two wheeler, three wheeler, four wheeler किराए पर लेते हैं। अभी मैंने एक मैं फ्रेंड के बारे में बताता हूँ। मेरे फ्रेंड के पास एक मर्सिडीज़ और एक जैगवार है और साथ में उसके पास एक होंडा सिटी भी है। तो एक दिन वो मेरे पास होंडा सिटी में आया, तो मैंने कहा क्या बात है भाई, जगुआर और मर्सिडीज़ कहाँ चली गई? तो उसने कहा यार वो एक्चुअली क्या है, नंबर ऑफ़ कार्स हमारे पास ज़्यादा हैं और यूटिलिटी जो कार्स की है वो कम है। तो मैंने क्या किया, मैंने वेडिंग प्लानर्स से ना कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई आप मेरी कार वेडिंग्स में चलाएं। और आपको पता है कि वेडिंग में अगर कोई दूल्हा दुल्हन को छोड़ने जा रहे हैं, लेने जा रहे हैं, तो वहाँ पर कार का जो डिस्टेंस है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है, तो कम किलोमीटर में भी ज़्यादा पैसे मिलते हैं। कहते हैं मुझे एक शादी के लिए बीस से पच्चीस हज़ार रुपये मिलते हैं। तो वहाँ पर आप अपने फोर व्हीलर को भी लेट आउट कर सकते हैं। प्रॉपर्टी, ये तो बहुत कॉमन बात है, प्रॉपर्टी को आप लेट आउट कर सकते हैं। आपके पास प्रॉपर्टी है तो वहाँ पर आप आपके रूम्स बने हैं, फ्लैट्स बने हैं या फ्लोर्स बने हैं, उसको आप लेट आउट कर सकते हैं। इसके अलावा ना इंपॉर्टेंट क्या है कि property let out on sharing basis पर भी हो जाती है। जैसे आप पीजी सिस्टम कर सकते हैं, आपने स्टूडेंट्स के लिए एक रूम ऑक्यूपाई किया, उसमें बहुत सारे बेड लगाए और सारे स्टूडेंट्स को ऑफर करना शुरू कर दिया। कॉलेज के स्टूडेंट्स या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं जो प्रॉपर्टी को ले लेते हैं किराए पर। इसके अलावा वर्चुअल प्रॉपर्टी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। फ्रेंड्स, ये वर्चुअल प्रॉपर्टी क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं, ठीक है, वो छोटे गाँव से, छोटे कस्बे से, छोटे ज़िले से या छोटे अलग तरह के एरिया से रहते हैं। तो उनको चाहिए होता है एक ऐसा एड्रेस जहाँ पर उनकी कंपनी को वो रिप्रेजेंट कर सके। तो हम क्या करते हैं कि अपनी कम उस मतलब उस व्यक्ति को वो प्रॉपर्टी लेट आउट कर देते हैं फॉर वर्चुअल पर्पस। मतलब वहाँ कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो गया, कोई लेटर आएगा, कोई मेल आएगा या कोई इन्फॉर्मेशन आएगी, कोई पैकेज उसके पास आएगा, कोई सैंपल जाना है, सैंपल आना है, तो वो लोग वहाँ पर क्या करते हैं, वर्चुअल प्रॉपर्टी दे देते हैं। मतलब केवल प्रॉपर्टी के एड्रेस को यूज़ करने का अधिकार किसी को दे देते हैं, उसको वर्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। तो आप अपनी प्रॉपर्टी को वर्चुअली भी लेट आउट कर सकते हैं। इसके अलावा एक जो नया ट्रेंड मैंने अभी यूथ में देखा है, जो बहुत ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके, वो क्या है, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं और प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर्स हैं, इनको लेट आउट कर देते हैं। अब मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। ओटीटी प्लेटफॉर्म मतलब कई बार क्या होता है कि आपको कोई पर्टिकुलर मूवी देखनी है लेकिन आपके पास उस प्लेटफॉर्म का एक्सेस नहीं है या आप लेना भी नहीं चाहते। जैसे नेटफ्लिक्स है, अमेजॉन प्राइम है, हॉटस्टार है, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं। उन आपने आपने क्या किया, उन सभी प्लेटफॉर्म की मेंबरशिप ले ली, एनुअल मेंबरशिप ले ली। अगर किसी को किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए या पर्टिकुलर मैच के लिए, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे यूथ हैं, मैच देखना पसंद करते हैं, तो आपने अपना ओटीटी प्लेटफॉर्म उनको रेंट आउट कर दिया। और आपको पता है कि बहुत सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म तीन या चार एक्सेस भी देते हैं कि चार लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो आपने पाँच सौ रुपये महीने पर लिया है, लेकिन किसी पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए आपने दो सौ तीन सौ रुपये में किसी को अपना ओटीटी प्लेटफॉर्म लेट आउट कर दिया। या आपके पास कई सारे प्लेटफॉर्म है, आपने चार लोगों को शेयर किया तो वहाँ से भी इनकम होती है। दूसरा, प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर्स। आज बहुत सारे लोग ना प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर के एनुअल पैकेज या वन टाइम पैकेज ले लेते हैं और लोगों को वो अवेलेबल कराते हैं। जैसे बहुत सारी सोशल ऑर्गेनाइजेशन कॉन्फ्रेंसेज करती हैं, लेकिन उनके पास जूम का पैकेज नहीं होता, तो वो क्या करते हैं, किसी ना किसी एजेंट के थ्रू जूम की एक मीटिंग के लिए कुछ अमाउंट पे करके वो उस प्लेटफॉर्म को यूज़ कर लेते हैं। जैसे वेबिनार जैम है, जैसे एफ सी पी सॉफ्टवेयर है, वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर है, आपने वीडियो एडिटिंग का लाइफ टाइम सॉफ्टवेयर खरीदा हुआ है, लेकिन अगर किसी को कुछ दिन के लिए चाहिए तो आप 2000, 3000, 5000 में उसको लेट आउट कर देते हैं एक महीने दो महीने के लिए। बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर है जिनको आप किराए पर दे सकते हैं और आप एक अच्छा रेवेन्यू वहाँ से जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो अपॉर्चुनिटी है वो क्या है, वर्क ऑन commission और इंसेंटिव बेसिस। आज बहुत सारे लोगों को ऐसे लोगों की ज़रूरत है जहां पर वो इंसेंटिव पर लोगों को हायर कर लेते हैं। मतलब आपकी लाइबिलिटी भी कोई उनके प्रति नहीं है, उनकी लाइबिलिटी भी आपके प्रति नहीं है। वो तो केवल काम होगा तो आप commission बेसिस पर आपको हायर कर लेंगे, मतलब आप आउटपुट देंगे तो आपको पैसे मिलने वाले होंगे। अब वो क्या हो सकता है, property sale purchase and rent out. दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि प्रॉपर्टी खुद की होगी तभी आप किराए पर उठा सकते हैं। आप लोगों को किराए पर मकान दिलवाने और मकान देने के लिए भी एक अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। ये भी एक अपॉर्चुनिटी है। प्रॉपर्टी सेल परचेज, आज बहुत सारे पोर्टल्स के थ्रू आपने आ, सेलर का लिंक निकाला, बायर का लिंक सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, किसी की कॉल आई, किसी की इन्फॉर्मेशन आई, तो आपने उस प्रॉपर्टी को सेल करने में उसकी हेल्प की, तो आप commission ले सकते हैं। और आप जानते ही हैं प्रॉपर्टी 10-20 लाख रुपए से लेकर करोड़ों रुपए तक होती है, और अगर 1% commission भी आपको मिलता है तो बहुत बड़ा अमाउंट होता है। रेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो रेंट आजकल जनरली कॉमर्शियल में 30 डेज़ का रेंट ले लेते हैं जो एजेंट्स होते हैं, है ना। अगर रेजिडेंशियल है तो 15 दिन का रेंट ले लेते हैं, और अगर कॉमर्शियल रेंट ही आपका 5 लाख है तो 2.5 लाख रुपए केवल एक प्रॉपर्टी को रेंट पर चढ़ाने पर आपको मिल जाते हैं। तो आप रेंटेड प्रॉपर्टी का काम भी कर सकते हैं on commission basis. Second hand two wheeler and three wheeler की सेल परचेज। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग अपनी गाड़ी बेचना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, या टू व्हीलर बेचना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं। बहुत सारे लोग बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, उनसे एक बेस प्राइस लेते हैं और उसके बाद उसकी इन्फॉर्मेशन OLX, क्विकर या फेसबुक मार्केट प्लेस पर डाल देते हैं, और कोई भी बायर खरीदने आता है तो बायर से या तो commission सेट करते हैं या एक प्राइस उनको देते हैं, एक प्राइस उनको, तो दोनों का डिफरेंस अर्निंग कर लेते हैं। तो आप second hand two wheeler, four wheeler, three wheeler, इस तरह के जो हमारे चीज़ें हैं उनको भी आप ऑन commission बेसिस पर या इंसेंटिव बेसिस पर काम कर सकते हैं, या अपना एक प्राइस का प्रॉफिट मार्जिन जोड़कर उस पर काम कर सकते हैं। बिकम एन एसोसिएट पार्टनर। आज बहुत सारी कंपनी जैसे अमेजोन आपको एसोसिएट पार्टनर बनाती है, जिसको हम एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। This is what, this is partnership between two person, कि एक के पास चीज़ है और एक के पास बेचने की कला है, तो आप एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। ठीक ऐसे ही बहुत सारी कंपनीज में हमारी भी एक कंपनी है जो एसोसिएट पार्टनर बनाती है, जिसमें आप एसोसिएट पार्टनर बन के अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। और वो कंपनी क्या है? कंपनी का नाम है मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड। ये जो कंपनी है हमारी, इसमें हम स्टेनलेस स्टील से बने प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जैसे stainless steel modular kitchens, wardrobes, bathroom vanity, storage cabinet और स्टील इंटीरियर। फ्रेंड्स, आज आप अपने चारों तरफ देखेंगे ना तो बहुत अधिक कंस्ट्रक्शन हो रहा है और जहां भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहां इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। मॉडुलर किचन हो गया, वार्डरोब हो गया, वैनिटीज़, स्टोरेज कैबिनेट या स्टील इंटीरियर, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। और हर घर में जो घर बन रहा है वहाँ किचन तो ज़रूर बनेगा। तो आपको करना क्या है, आपको मेटास ओवरसीज लिमिटेड का एसोसिएट पार्टनर बनना है और इतना आसान है, बिना किसी कॉस्ट के, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आप एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं। आपको करना क्या है, नंबर, कंपनी का नंबर nine two one double zero three triple seven three, ये कंपनी का एक व्हाट्सएप नंबर है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस पर कॉल ना करें, ये एक व्हाट्सएप नंबर है। इस नंबर पर व्हाट्सएप करें आपका नाम, और जैसे ही आप अपना नाम व्हाट्सएप करेंगे ना तो आपको एक इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और उस इन्फॉर्मेशन को फॉलो करें, एसोसिएट पार्टनर बने। आज फ्रेंड्स अगर आप 10-20 लाख रुपए लगाकर छोटा सा डीलरशिप शोरूम भी खोलते हैं ना तो भी आपको उतनी इनकम होगी जितनी इनकम आपको एसोसिएट पार्टनर बनकर होगी। या आप 40-50 लाख रुपए लगाकर बड़ा एक्सक्लूसिव शोरूम भी खोलते हैं तो भी आप अच्छी इनकम तो करेंगे, लेकिन आपके पास लाइबिलिटीज़ भी होंगी, खर्चे भी होंगे, बैकएंड में आपको बहुत अधिक कैपिटल भी इन्वेस्ट करनी पड़ेगी, वर्किंग कैपिटल भी चाहिए होगी। लेकिन अगर आप बिना किसी इन्वेस्टमेंट के एसोसिएट पार्टनर बनते हैं तो आप आसानी से, बहुत आसानी से, जो लोग कमा रहे हैं मैं केवल वही बता रहा हूँ, 30-40 हज़ार रुपये से लेकर 4-5 लाख रुपए पर मंथ आसानी से कमा सकते हैं। और एवरेज अगर आप देखेंगे तो ये इतनी एवरेज है, इतना डीलरशिप शोरूम खोलकर आती है। तो आप मेटास ओवरसीज लिमिटेड के एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। ज़रूरत है चीज़ों को सीखने की, समझने की और लाइफ में इंप्लीमेंट करने की। आप अच्छे से एसोसिएट पार्टनर से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन को ग्रैब करो। कहते हैं ना कि अगर आप अच्छा युद्ध करना चाहते हैं ना तो अच्छे हथियार होने चाहिए, पर अच्छे हथियार केवल आप तभी चला पाएंगे जब हथियार चलाने का प्रशिक्षण आपके पास होगा। इसीलिए एसोसिएट पार्टनर से संबंधित क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है उसको ठीक से समझो, उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करो, उसके बाद काम करना शुरू करो। क्योंकि आपके चारों तरफ नया मकान, घर, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस या तो बन रहा है या उसका रिनोवेशन हो रहा है। और अगर वो घर बन रहा है या रिनोवेशन हो रहा है तो वहाँ पर इन सभी चीज़ों की रिक्वायरमेंट 100% होने वाली है। आपको करना क्या है, पहले एसोसिएट की ट्रेनिंग अटेंड करनी है बिना किसी कॉस्ट के, बिना इन्वेस्टमेंट के। उसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करनी है और आप और हम मिलकर जब काम करेंगे तो बहुत अच्छी इनकम के साथ आप एज अ एसोसिएट पार्टनर अपने सपनों को पूरा कर पाएंगे। और जब आप एसोसिएट बनकर अच्छी इनकम कमाने लगे ना, फिर आप डिसाइड कीजिएगा कि मुझे डीलरशिप शोरूम खोलना है या मुझे फ्रेंचाइजी शोरूम खोलना है या कंपनी का एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर बनाना है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ये वो ऐसे 5 तरीके हैं जिनसे आप आसानी से पार्ट टाइम में, एक्स्ट्रा टाइम में बहुत अच्छी इनकम कर सकते हैं, बशर्ते आपके मन में विश्वास हो कि yes I can do this and for this whatever I have to learn I will learn each and everything. यदि आप चीज़ों को सीखने के लिए तैयार हैं तो आपकी इनकम भी बेहतरीन होने वाली है। और इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।